हाई फ्रेंज अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं पत्रकार ने पूछा कि चार साल में पी एम मोधी ने क्यों नहीं की प्रेस कॉन्फरेंस अमिच शा बोले कि इसका जवाब आपको संबित पात्रा देंगे शुकरवार को दिल्ली के भाजपा मुख्यालिय में भाजपा के राश्ट्रे अधियक्ष अमिच शा को प्रेस कॉन्फरेंस करना भारी पड़ गया यहां एक पत्रकार ने पार्टी प्रमुख्या से प्रधान मंत्री मोधी द्वारा पिछले साड़े चार साल में एक भी प्रेस कॉन्फरेंस ना करने पर सवाल उठा दिया लेकिन भारतिय अजंता पार्टी के राश्ट्रे अधियक्ष इस सवाल को सुनते ही ना सिर्फ हैरान हो गए बलकि उन्हों ने इस प्रश्णका जवाब देने से भी मना कर दिया अमिश शा ने इस सवाल के जवाब में पत्रकार से कहा कि इस सवाल का जवाब आपको पार्टी के प्रवक्ता संबिद पात्रा देंगे पत्रकार द्वारा प्रधानमंत्री मोधी का PRESS CONFERS ना करने का सवाल सबसे पहले राहुल गांदी ने ट्वीट करके पूछा था राहुल गांदी ने अपनी ट्वीट में लिखा था कि आपको प्रधानमंत्री बने हुए 1644 दिन हो चुके हैं लेकिन आपने आज तक एक भी दिन प्रेस कॉंफरेंस नहीं की है अपरी प्रेस कॉंफरेंस में पत्रकार के सवाल पर जवाब ना देने पर कॉंग्रेस पार्टी ने इसकी निंदा की और कहा कि अमिच शाह द्वारा पत्रकार को उसके प्रश्न का जवाब ना दिया जाना भारत के 132 क्रोड लोगों का अपमान है आपको बता दें कि भाजपा की और से यह प्रेस कॉन्फरेंस पच्छिम बंगाल में ममता बैनर जी की सरकार द्वारा बीजेपी की रत यात्रा को मनजूरी ना दिये जाने के खिलाफ आयोजित की थी इस प्रेस कॉन्फरेंस वे अमिच शा ने बंगाल में बीजेपी से ममता बैनर जी पर सम्विधान और कानून से खिलवाड का मुद्दा उठाया अमिच शा ने कहा कि ममता बैनर जी लोगतंतर का गला घोट रही है Mind the Newsroom की रिपोट Thank you for watching our video अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर करें और हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें